हेलो गाइस, अभी थोड़े दिन पहले ही 2023 का मोए मोए ख़त्म हुआ था कि अचानक से लोगों ने 2024 का चीपी चीपी चापा चापा स्टार्ट कर दिया। तो यार हमने तो ऐसा कुछ खास किया नहीं है 2023 में बताने लायक, पर गेम्स काफ़ी सारे खेले हैं तो मैंने सोचा वही बता देते हैं। तो guys here are the top five games that I have played in 2023। मेरी लिस्ट में फिफ्थ नंबर पे आता है Uncharted सीरीज़ का Lost Legacy. इस गेम की स्टोरी लाइन स्टार्ट होती है इंडिया के वेस्टर्न घाट से, जहाँ पे दो बंदियाँ क्लोई फ्रेजर और नंदिनी रॉस आते हैं गणेश जी का टस्क ढूँढने। ये दोनों प्रोफेशनल ट्रेजर हंटर्स रहते हैं। नंदिनी रॉस हमारे Uncharted के पुराने गेम्स में भी रहती है, उसको नहीं पता इस गेम में क्यों डाल दिया है। और इसका विलन रहता है असाब नाम का एक बंदा, जिसकी अच्छी खासी सेना रहती है, मतलब वो भी ऐसा चोरी चकारी का काम करता है। तो इस गेम में काफ़ी सारी पजल्स हैं, अच्छा खासा एक्शन है, ट्रेजर हंटिंग है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। और बेस्ट पार्ट ये है कि इसमें हिंदू गॉड्स और इन सारी चीज़ों के बारे में काफ़ी अच्छे से बताया है। मेरी लिस्ट में फोर्थ नंबर पे आता है मार्वल्स Spider-Man Miles Morales. भाइयों, मक्कड़ वाला का पहला गेम खेला है मैंने ये, और it has blown my mind. मतलब मस्त है यार मार्वल के सारे कैरेक्टर्स, मतलब Miles Morales से रिलेटेड, उसका अंकल, उसका बेस्ट फ्रेंड और एक बंदी। खैर Spider-Man की ज़िंदगी में तो बंदी नसीब में होती नहीं है, पर फिर भी इसमें थी इसके पास। खैर बंदी भी नहीं थी, सिर्फ सहेली थी। तो इसकी स्टोरी लाइन कुछ ऐसी है कि एक कंपनी रहती है रॉक्सेन नाम की, वो कुछ तो एक एलिमेंट बनाती है जो बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव रहता है, उससे काफ़ी सारे लोगों की लाइफ्स बिगड़ जाती है। एट द एंड जो हमारा विलन रहता है ना यार, इतना माइंड ब्लोइंग रहता है, इतना माइंड ब्लोइंग रहता है। एट द सेम टाइम उस विलन को देखोगे ना यार, तुम्हें बहुत दुख होगा। खैर मुझे तो हुआ था, I don't know तुम्हें होता है या नहीं, but it's amazing. Game play काफ़ी अच्छा है, एक्शन है, स्टोरी लाइन भी काफ़ी डिसेंट है। मेरे लिस्ट में थर्ड नंबर पे आता है GTA5. भाई GTA5 भले 10 साल पुराना क्यों ना हो, बट स्टिल वो आज भी मेरे दिल के सबसे करीब है। और I don't think जब तक GTA 6 नहीं आ जाता है तब तक इसकी जगह कोई चेंज करने वाला है या नहीं। तो यार इसकी स्टोरी में तीन बंदे रहते हैं हमारे, एक रहता है ट्रेवर, फ्रैंकलिन और माइकल। तो जो माइकल और ट्रेवर रहते हैं ये बचपन के दोस्त रहते हैं, दोनों पुराने ज़माने के गैंगस्टर हैं। बट जो हमारा फ्रैंकलिन है वो नया नया गुंडा है। तो फ्रैंकलिन अपना माइकल के पास इंटर्नशिप कर रहा होता है गुंडागर गुंडागर्दी करने की। तो अपना माइकल उसको सिखाता है भाई चोरी चकारी और गुंडागर्दी, यही सारी चीज़ें। इस गेम की बेस्ट चीज़ मेरे को ये लगती है कि अपन तीनों कैरेक्टर्स के बीच में स्विच कर सकते हैं और तीनों के मिशंस और तीनों की स्टोरी लाइन फॉलो कर सकते हैं। और बस यही एक चीज़ है जो इस गेम की मेरे को सबसे बढ़िया लगती है। बाकी तो यार GTA तो है ही सबका फेवरेट।
इसके बाद मेरे लिस्ट में आता है The Last of Us का सेकंड पार्ट। खैर वो बात अलग है, मैंने फर्स्ट पार्ट नहीं खेला है। अगर 2024 में कभी समय मिला तो ज़रूर खेलूँगा फर्स्ट पार्ट। तो इस गेम की स्टोरी लाइन ऐसी है कि यूएसए में पोस्ट एपोक्लिप्स लाइफ जी रहे होते हैं। फर्स्ट में कुछ ना कुछ कांड हुआ होगा जिसके कारण ये सारी चीज़ें हुई। तो जगह जगह ज़ॉम्बी घूम रहे हैं। एक बंदे ने अपनी खुद की सेना बना ली है जिसका नाम है वॉशिंगटन लिबरेशन फ्रंट WLF। तो हम उनसे भी लड़ाई करते हैं, ज़ॉम्बियों को मारते हैं, काटते हैं। इसमें हमारी दो मेन कैरेक्टर्स हैं, एक बंदी है जिसका नाम है एली और दूसरी बंदी है उसका नाम है एडी। तो हम एली को कंट्रोल करते हैं कुछ टाइम तक और शायद एडी को भी करते हैं, I don't remember that much, but still हम बंदों को मारते काटते हैं और काफ़ी सही स्टोरी लाइन है इसकी। जितना भी मैंने खेला है ना भाई, हार्ट टचिंग है। तुम इसके ग्राफिक्स और ये सारी चीज़ें देखोगे ना, मतलब अलग ही लेवल का गेम है। देन मेरे लिस्ट में आता है मेरा 2023 का सबसे ज़्यादा favourite game the Ghost of Tsushima. भाइयों ये गेम मतलब दिल पे एक अलग ही छाप छोड़ के गया है। तो इस गेम की स्टोरी ऐसी है कि जापान का एक गांव है जिसका नाम है सुशिमा। तो सुशिमा में मंगोल्स ने हमला कर दिया है। तो यहाँ पे रहते हैं समुराई, और समुराई लोग एक कोड के थ्रू लड़ते हैं। कोड इन द सेंस कि उनकी लाइफ इस रूल्स के मुताबिक चलनी चाहिए, ये सारी चीज़ें करेंगे और ये सारी चीज़ें नहीं करेंगे, बारबेरिक नहीं रहते वो। तो मंगोल जो रहते हैं वो एकदम बारबेरिक जानवर प्रवृत्ति के लोग, तो उन लोगों के गांव में हमला कर देते हैं और वहाँ के किंग जो रहते हैं लॉर्ड शिमुरा, उनको भी बंदी बना लेते हैं। तो यार वो बस हमारा जो बंदा रहता है जिन साकाई, अपने अंकल को छुड़ाने जाता है, मंगोल्स को मारता और बहुत एक्शन करता है। टॉप क्लास का गेम है, इसीलिए ये मेरी लिस्ट पे फर्स्ट पे है। तो बस यार यही थे कुछ ढंग के गेम जो मैंने 2023 में खेले। I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपके पास कोई सजेशन है कि ये गेम खेलो और ये गेम इससे भी बेटर है तो please do let me know in the comments. मैं 2024 में उनको ज़रूर खेलूँगा। Thanks for watching and happy new year. Bye bye.